हेलो गाइज, आज के इस video में जानेंगे समूहन। समूहन यानी ग्रुपिंग। समूहन क्या है, समूहन किसे कहते हैं, समूहन की परिभाषा क्या होती है, समूहन से आप क्या समझते हैं, ये सब कुछ भी पूछ दिया जाए तो वही लिख कर आइएगा जो मैं आज इस video में बताया हूँ। तो चलिए समझते हैं। समूहन, ग्रुपिंग। समूहन को आप इस तरह समझिए कि क्लास में कुछ अच्छे बच्चे भी होते हैं और कुछ बुरे बच्चे भी होते हैं, यानी कुछ बदमाश होते हैं और कुछ अच्छा होते हैं। तो बदमाश को एक तरफ रखा जाता है और अच्छा को एक तरफ, तो उन्हें हम क्या कर दिए, ग्रुप में बांट दिए, अलग-अलग समूहों में हम उन्हें रख दिए, तो उन्हें हम आसानी से पहचान लेंगे कि हाँ कौन बदमाश है और कौन अच्छा है। बस यहाँ पर वही है, जब हम वस्तुओं को उनके विशेष गुणों के आधार पर अलग-अलग समूहों में रखते हैं तब उनकी पहचान सरलता से की जा सकती है और इस क्रिया को समूहन कहते हैं। जैसे में कील है, खुरपी, पहिया, बल्ला, रैकेट, मग, गेंद, ऊन, चौक, पेन, पेंसिल, नोटबुक, रबर, साबुन, माचिस का डब्बा, फल, नमक, आलू, चावल, दाल, चॉकलेट, फूटे हुए बल्ब, मोमबत्ती, पौधे, फूल आदि। ये सबको एक ही जगह रखा जाएगा तो हमें खोजने में तकलीफ होगा। तो इसको हम क्या करेंगे, अलग-अलग समूह में रख देंगे। जैसे मैं यहाँ पर देखिए, अब खाने वाला चीज़ है तो मैंने अलग-अलग रख दिया है। फल, नमक, आलू, चावल, दाल, चॉकलेट, ये सब खाने वाला चीज़ है तो मैंने इसको अलग रख दिया है। इसके बाद chalk, pen, pencil, notebook, rubber, ये भी अलग रख दिया है। बल्ला, गेंद, रैकेट, पहिया, ये भी अलग है। कील, खुरपी, ये भी अलग रख दिया। फिर इसके बाद माचिस का डब्बा, फूटे हुए बल्ब, मोमबत्ती, ये भी मैंने अलग रख दिया है। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए पौधे और फूल, ये भी मैंने अलग रख दिया है। और यहाँ साफ-साफ मैंने लिख रखा है, अलग-अलग समूह में रखने की क्रिया समूहन कहलाती है। इस तरह अगर रहेगा तो हम आसानी से पहचान लेंगे कि कौन चीज़ कहाँ पर रखा हुआ है और खोजने में हमें दिक्कत नहीं होगी। मुझे आशा है कि आप समूहन को बड़े ही आसानी से समझ गए होंगे। तो चलिए मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।